हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो प्रेग्नेंसी के दोरान डिलीवरी के समय एक तरह का डिस्चार्ज निकलना डिलीवरी कब होने वाली है इसका सबसे अच्छा संकेत माना जाता है यानि कि इस डिस्चार्ज से आप बहुत जल्दे समझ जाएंगे कि आपके डिलीवरी में बहुत कम टाइम बचा हुआ है इसे जिनरली म्यूकस प्लक कहते हैं और इसका काम ये होता है कि जब कोई भी महिला गर्व धारन करती है तो उसके बच्चे के सुरक्षा ये म्यूकस प्लक बच्चेदानी के मुँख पे जम जाता है एक टरह से एक स्ट्रक्चर बनाता है जाली नूमा जिसकी वज़ह से किसी भी तरह का बच्चेको नुक्सान बाहरी किसी बैक्टिरिया से नहीं होता है यानि बच्चा गर्व में सुरक्षित होता है किसी भी तरह का उसको infection ना लगे इसके लिए आपके बच्चेदानी के मुह पे बच्चेदानी बंद होने के बाद उसके उपर की तरफ एक layer होती है जिसको mucos plug कहते हैं और ये धीरे धीरे जैसे जैसे गर्व धारन में आप पहले चरण में होती हैं जैसे कि आपकी कम दिन के pregnancy है पहला दूसरा तीसरा महिना इस तरह का है तो ये पहले तो पतला होता है लेकिन जैसे जैसे आपके अवधि बढ़तने लगती है प्रेगनसी में दर महीने दर महीने आप आगे बढ़ती है तब वैसे ही ये mucos plug भी काफी गाढ़ा होता चला जाता है इस mucos plug का काम बस आपके बच्चे को सुरक्षा देना है इसके साथ ही आपको भी bacterial infection से बचाना है क्योंकि आपकी uterus में कोई infection ना रहे आपकी urine के passes में भी कोई infection ना रहे तो इसके लिए ब पूरा बन जाता है और फिर निकलने भी लगता है और वो time होता है आपके delivery से कुछ चन पहले का यानि एक विक पहले से भी आपको ये मैसोस हो सकता है कि आपके सरीर से नीचले अंगों से आपको कुछ mucos plug यानि की चिपचिपा सा द्रव्य निकलता हुआ दिखाई दे रह आपको इस तरह के spots निकलते वे दिखाई दे रहे हैं तो आपको घवराने की जरूरत नहीं है जनरली जब बच्चे दानी का मुह मुलायम होता है और वो खुलना शुरू करता है तो फिर सबसे पहले इस discharge को ही release करता है ये mucos plug निकलने लगता है कई बार कुछ महिलाओं कि धीरे धीरे जो cervix की है वो opening होती है बच्चे दानी की तो ये पहले धीरे धीरे निकलता हुआ दिखाई देता है लेकिन बाद में फिर भारी मातरा में भी दिखाई दे सकता है लेकिन ये भी धियान रखिए कि कभी भी गर्वावस्ता में किसी भी महीने में आपको कोई भी तो आपको तुरंट सचेत हो जाना है ये आपके बाहरी मुख पे यानि जहां से यूरिन पास करती है पेशाप करती है उसके बाहरी मुख पे होने वाले संक्रमन की वज़े से होता है जिसमें बहुत तेज बदबू भी आती है और महिलाओं को खुझली बहुत जादा लाल कीमा के शिकायत होती है तो ऐसी बाली डिस्चार्ज में तुरंत डॉक्टर से हेल्प लेना है बागी आपको अगर म्यूकस प्लग दिखाई देता है तो वो डिलेवरी के डियू डेट के या फिर पूरे आपके 40 वेक या किसी भी वीक में 34 सब्तों के बाद आपको नजर आ सक प्रस्चन है तो आप नीचे कॉमेंट शिक्षन में लिख सकती है और दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिलकुल भी मत भूलिएगा सब्सक्राइब भी चानल को जरूर कर ले फ्री आफ कॉस्ट है फ्रेंस तो वीडियो डेखने के बाद लाइक सब्सक्रा थैंक य।